महाठग सुकेश चंद्रशेखर का मनी लॉन्ड्रिंग मामला जब से सामने आया है, तब से ही बॉलीवुड की दो अभिनेत्रियों की परेशानियां लगातार बढ़ी हुई हैं, जिसके बाद ये परेशानियां इस कदर बढ़ गई हैं कि अब ये परेशानी फाइट में बदल चुकी है। जी हां, और अब इस मामले ने एक अलग ही रूप ले लिया है। तो चलिए जानते हैं इस पूरे मामले के बारे में। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को एंड तक देखें, साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए आज ही हमें सब्सक्राइब कर दें। तो इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले हम आपको उन दो अभिनेत्रियों के बारे में बता देते हैं जिनके बारे में हमने आपको शुरुआत में बताया। तो वो दो अभिनेत्रियां कोई और नहीं बल्कि नोरा फतेही और jacqueline fernandez हैं। यही वो दो अभिनेत्रियां हैं जो पहले तो मनी लॉन्ड्रिंग मामले में बुरी तरह फंसी, जिसके बाद अब एक दूसरे की दुश्मन भी बन गई हैं। तो क्या है ये मामला, कहाँ से शुरू हुई इसकी शुरुआत, जानने के लिए इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। दरअसल नोरा फतेही और jacqueline fernandez लगातार सुर्खियों में हैं। अगर अब इसके कारण के बारे में बात करें तो इसका कारण ये है कि एक्ट्रेस और डांसर नोरा फतेही ने जैकलीन पर मानहानि का दावा किया है। नोरा ने जैकलीन के खिलाफ आधिकारिक पुलिस कंप्लेंट की है और ये कहा है कि उनका नाम 200 करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग केस में गलत तरीके से लिया गया है। नोरा का आरोप है कि उन्होंने ठग सुकेश चंद्रशेखर से किसी तरह के कोई गिफ्ट्स नहीं लिए हैं। इस मामले में पहले से ही काफी बातें चल रही थी और jacqueline fernandez का नाम लगातार सामने आ रहा था। तो ये वो कारण है जिसके बाद दोनों के बीच भारी विवाद छिड़ गया। अब जहां नोरा ने सीधे-सीधे जैकलीन पर ये आरोप लगा दिए हैं, तो इसके बाद जैकलीन थोड़ी शांत बैठने वाली थी। जैकलीन ने भी नोरा का पलटवार कर दिया है, जिसमें एक्ट्रेस खुद तो सामने नहीं आई हैं, लेकिन उन्होंने अपने वकील के द्वारा नोरा के आरोप लगाने के बाद इस मामले में जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि उनकी क्लाइंट ने कभी भी पब्लिक में नोरा के बारे में कुछ नहीं कहा है, तो ऐसे में मानहानि का कोई केस नहीं बनता है। जैकलीन ने नोरा या किसी अन्य व्यक्ति के खिलाफ किसी भी इलेक्ट्रॉनिक या प्रिंट मीडिया के सामने कोई बयान नहीं दिया है। उसने जानबूझकर प्रवर्तन निदेशालय की कार्रवाई के बारे में बात करने से इनकार किया है। आज तक जैकलीन ने कानून की मर्यादा बनाए रखी है और मामला विचाराधीन है, इसीलिए उन्होंने कुछ भी बोलने से मना किया है। नोरा का नाम जैकलीन के बयान के आधार पर सामने आया है। दरअसल जैकलीन के जिस बयान के आधार पर नोरा को दोषी साबित किया जा रहा है, उसके अनुसार जैकलीन ने कहा था कि उन्होंने सुकेश से किसी तरह के कोई गिफ्ट्स नहीं लिए हैं, बल्कि नोरा जैसे सेलेब्स ने गिफ्ट लिए हैं, पर नोरा को तो गवाह के तौर पर सामने पेश किया गया। जिस तरह से नोरा पर आरोप लग रहे हैं कि नोरा ने सुकेश से गिफ्ट्स लिए हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या नोरा ने सच में सुकेश से गिफ्ट लिए हैं?
चलिए आपको इस सवाल का भी जवाब हम दे देते हैं। नोरा ने अपनी याचिका में जो बयान दिया है, उसमें बताया गया है कि नोरा कभी अकेले सुकेश से नहीं मिली है। सिर्फ एक बार उन्होंने सुकेश से फोन पर बात की थी, जब उनकी पत्नी लीला मारिया पॉल मौजूद थी। ये चेन्नई की बात है जब नोरा को लीना ने ही इनवाइट किया था और नोरा को एक आईफोन और एक गुची बैग गिफ्ट किया था। नोरा को सुकेश के जरिए कोई गिफ्ट नहीं मिला है। याचिका में ये भी कहा गया है कि जिस कार की बात हो रही है वो कार नोरा के जीजा बॉबी खान को पेमेंट के तौर पर दी गई थी, जब सुकेश ने बॉबी को मूवी डायरेक्ट करने के लिए बोला था। तो आप नोरा की याचिका से कितना सहमत हैं? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए आज ही हमें सब्सक्राइब कर दें।